अई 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 आई अगर सस्ट अलेकुम कैसे हैं आप सब आपसब बिल्कुल ठीकी होंगे मैं भी ठीक हूँ अल्ला का शुकर है हम अज बनाने वाले हैं बटर्फलाई प्राउंस तो butterfly prawns बनाने के लिए मैंने सारे prawns को इस तरीके से butterfly की shape दे दी है ये दो मैंने आपको बताने के लिए रखा है तो आपको थोड़े बड़े सा इसके prawns लेने है उससे जादा अच्छे shape बनेंगे बाकी आप छोटे भी ले सकते हैं बट अगर बड़े लोगे तो जादा अच्छा है तो इसको इस तरीके से center में cut लगा देना है knife से हलके हातों से cut लगाना है गहरा cut नहीं लगाना है हमें इस तरीके से लगाना है कि ये दो पार्ट में easily खूल सके तो इसमें vein होती है first vein मैंने clean कर ली है अब जो ये अंदर देखिए second vein है इसको भी आपको deepen कर लेना है इस तरीके से जो गंदा होता है इसका वो आपको clean कर लेना है और इस तरीके से cut लगाने के बाद knife से या कोई भी spoon से इस तरीके से आप इसको मार लीजिए नाइफ से जिससे ये चप्टा हो जाएगा और बटरफलाई की शेप आजाएगी ये देखिए इस तरीके से आप उसको हलके हातों से मारना है जादा जोर देते वे मत मारिएगा क्योंकि प्रॉंस नाजुक होते हैं और हमने इनको दो हिस्सों में कर दिया है तो ये और नाजुक हो चुके हैं तो हलके हातों से इसको आपको मारना है नाइफ से तो इसी तरह ये देखिए सेकेंड वाला भी मैं आपको एक कर के बताती हूँ ये देखिए इसमें भी जो ये वेन है इसका जो गंदा है वो निकाल लीजिए इस तरीके से तो इसको भी मैंने निकाल लिया है और कट लगा लिये है और हलके हाथों से इसको इस तरीके से आप मारते जाएए तो ये चप्टा हो जाएगा और बटरफलाई की शेप आ जाएगी तो सारे प्रॉंस को हमने बटरफलाई की शेप दे दी है अब हम इसको सबसे पहले मैरिनेट कर लेंगे मसालो में तो सारे प्रॉंस को हम प्लेट में निकाल लेंगे इसमें मैंने वन टेस्पून सॉल्ट और वान फ़फ टीस्पून कश्मीरी लाल मिच पाउडर लिया है अगर आपको और जाधा कलर चाहिए तो आप जाधा डाल दे लाल मिचछे और ये हाफ लेमन का जूस दालेंगे हम इसमें और ये 1 टीस्पून मैंने लसन का पेस्ट लिया है जदा पानी वाला नहीं होना चाहिए अगर आपके पर गार्लिक पाउडर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं तो इनको मिक्स कर देंगे और खुश्बू इस वक्त इतनी अच्छी आ रही है लसन की लेमन जूस की और 1 टीस्पून और 1 टीस्पून ब्लैक पेपर और 1 टीस्पून सॉल्ट थाकि थोड़ा फ्लेवर्फूल हो जाए हमारा मैदा बिल्कुल प्लेइन ना रहे तो इसको मिक्स करने के बाद यह मैंने ब्रेट क्रम्स लिये है ब्रेट को जार में ग्राइंड कर लीजिए और उसक 1 टीस्पून पानी डाल दीजिए और इसको फैंट लीजिए मिक्स कर लीजिए अगर आप सॉल्ट डालना चाहे तो डाल सकते हैं बर जरूरत नहीं हमने बाकी चीजों में सॉल्ट डाला है पानी हमने अंडे में इसले डाला है ताकि वह अच्छी तरह से कोट हो जाए प्र करेंगे फिर अंडे में डीप कर लीजिए और एकसेस को जटक दीजिए और ब्रेट क्रम्स में इसको कोट कर ले अच्छी तरीके से दूसरे हातों से ब्रेट क्रम्स में इसको कोट कर लेना है थोड़ा प्रेस करते हुए सेंटर में हर साट से कोट होना चाहिए तब ही हमार मैदे में डिप करके फिर अंडे में डिप करेंगे फिर इसको मैदे में डिप कर लेना है फिर अंडे की कोटिंग करेंगे हम इस पर फिर इसको हम ब्रेड क्रम्स में डिप करेंगे और सारे प्रॉंज को हम इसी तरीके से बना कर रेडी कर लेंगे आप चाहे तो इसको इस तर सकते हैं और जब आपका दिल चाहे तब आप इसको निकाल कर घा सकते है तो यह देखिंए सारे प्राॉ wojju को मैंने इस तरीके से ढीप करके रख दिया है इस वक्त आ पिसको फ्रीज में रखके आदा घंटा उसके बाद भी फ्राइ कर सकते हैं बट मैं डायरिक फ्राइ कर रही हूं इसको तो ओल को मैंने जादा गरम नहीं किया है लो फ्लेम पर थोड़ा सा हलका सा गरम कर लेंगे ओल को वरना कलर उपर से आजाएगा और अंदर से प्राइन्स कच्चे रह जाएंगे तो मेरे थोड़े बड़े साइस के प्राइन्स है इसलिए मैं दोनों साइट पर 6-6 मिनिट इसको पकाऊंगी यानि पूरा 12 मिनिट हमें लगेंगे इसको फ्राइ होने के लिए अगर आपके छोटे साइस के होंगे तो 3-4 मिनिट में पक जाएंगे तो यह देखिए लो फ्लेम पर पकते वे इसको एक साइट पर 6 मिनिट हो चुके हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है अब इसकी साइट को हम पल्टी कर देंगे और यह बहुत ही मज़ेक और टेस्टी लगते हैं खाने में आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा तो यह देखिए दूसरे साइट पर भी मैंने इसको 6 मिनिट पका लिया है बहुत अच्छे और क्रिस्पी से बनकर रेडी हुए है इनको हम निकाल लेंगे प्लेट में और बाकी के प्रॉंज भी इसी तरीके से फ्राइ कर लेंगे तो यह देखिए बाकी के भी मैंने सारे इसी तरीके से फ्राइ कर लिये हैं कितने क्रिस्पी बने हैं यह आप देख सकते हैं यह देखिए टूड भी नहीं रहे हैं और बहुत क्रिस्पी बने हैं आप इसको सॉस के Analytics कीजिए में तरहें अगर आपको शेचे करैंज आहे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को आपको लाइक पर मेरे 6 जरूर ट्राय आये मते हैं तो इसातर से नए ह्ली tutte पर तु आपको सब्सक्राइब करना ना बूले पल्राइब कस यह बातारों त्र